नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और मैं हूं आपके साथ मेघा। सीधे रुख करेंगे राजस्थान की तरफ और राजस्थान की राजनीति में क्या कुछ चल रहा है ये हम आपको बताएंगे। राजस्थान सियासी अखाड़ा बनने के लिए तैयार है, क्योंकि अब congress पार्टी के तमाम बड़े नेता विधानसभा चुनाव के मद्देनजर रणनीति बनाने के लिए 13 से 15 मई राजस्थान पहुंचने वाले हैं। आपको बता दें, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी और राहुल गांधी का राजस्थान पहुंचना अपने आप में इस बैठक को महत्वपूर्ण बना देता है। एक तरफ राजस्थान में दंगे और हिंसा को लेकर बिगड़ते स्थिति पर गहलोत सरकार सवालों के कटघरे में खड़ी है। एक तरफ गहलोत और पायलट गुट के बीच आपस में ही आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है और ऊपर से विधानसभा के चुनाव आने वाले हैं। अगले साल विधानसभा के चुनाव हैं। अभी इस साल 5 राज्यों में जो चुनाव हुए हैं, congress की हालत खस्ता है और राजस्थान का इतिहास गवा रहा है। यहाँ एक बार सत्ता congress के हाथ में जाती है, दूसरी बार भाजपा के हाथ में। सचिन पायलट कह चुके हैं कि इस बार हम इतिहास बदलेंगे, इस बार सरकार congress ही दोहराएगी। अब कह देने से क्या होगा जब संगठन के भीतर खाने में ही इतनी ज्यादा हलचलें बढ़ती जा रही हो। अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच की तनातनी का फायदा विपक्षी दल उठाने के लिए तैयार खड़े हैं। यहां दिल्ली तक congress के बिगड़ते हालातों की खबर पहुंच गई है और चिंतन शिविर राजस्थान के उदयपुर में होने वाला है, जहां सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, राहुल गांधी समेत जी ट्वेंटी थ्री के भी तमाम बड़े नेता पहुंचने वाले हैं। आपको बता दें, करीब 400 कांग्रेसी नेता होंगे जो इस चिंतन शिविर में शामिल होने वाले हैं। इनमें से कई राज्यों के जहां पर congress का शासन है वहां के मुख्यमंत्री होने वाले हैं। भूपेश बघेल का इसमें अहम नाम माना जा रहा है और गाँधी परिवार के तो तीन बड़े ने-, न चेहरे जो हैं वो तो इस बैठक में आएंगे ही। आपको बताते हैं कि इस बैठक का असली मकसद क्या है। भाई, गहलोत और पायलट को लेकर जो भी गुटबाजी हो रही है, जिस तरह से एक दूसरे पर कटाक्ष किए जा रहे हैं, जिस तरह से इनके समर्थक आपस में भिड़ रहे हैं, तो इसी को ध्यान में रखते हुए और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण सचिन पायलट की नाराजगी को इस बार जड़ से खत्म कर देने के लिए उदयपुर में यह बैठक होने वाली है, चिंतन शिविर। इसे लेकर जो भी ताजा जानकारी है अपनी रिपोर्ट के जरिए आपको देते हैं। इस बार फैसला किसके पक्ष में जाता हुआ congress पार्टी के हाईकमान का नजर आ रहा है, इस रिपोर्ट को देखिए और समझ जाइए कि राजस्थान में तापमान भी बढ़ रहा है और सियासी सरगर्मियां भी। कांग्रेसी खेमे में किसकी तरफ फैसला होने के आसार हैं, क्या कहता है राजस्थान का सियासी समीकरण, सुनिए जरा।
rajasthan congress में बवाल की खबरें लगातार जोर पकड़ रही हैं। गहलोत और पायलट गुट एक बार फिर से एक दूजे के आमने सामने आकर खड़े हो गए हैं। राजनीतिक अखाड़ा राजस्थान बहुत जल्द बनने वाला है, क्योंकि congress अपने कई बड़े फैसले हाईकमान के साथ राजस्थान जाकर लेने वाली है। congress ने उदयपुर में 13 से 15 मई यानी तीन दिन का चिंतन शिविर बुलाया है। इस शिविर में सोनिया गांधी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी के शामिल होने की पूरी उम्मीद है। राजस्थान में अगले साल विधानसभा के चुनाव हैं, जिसे लेकर सरगर्मियां तेज हो गई हैं। इस बार भारतीय जनता पार्टी के सामने जीत दर्ज करने के लिए, अपनी जीत को बरकरार रखने के लिए congress कई बड़े फैसले लेने वाली है, जिसे लेकर उदयपुर में अगले हफ्ते चिंतन शिविर होगा। सोनिया गांधी समेत तमाम बड़े नेता इस बैठक में शामिल होंगे। आपको बता दें, congress इस वक्त पूरे देश में अपने बुरे दौर से गुजर रही है। राजस्थान की कमान हाथ से ना फिसल जाए, इसे लेकर तीन दिन का चिंतन शिविर उदयपुर में बुलाया गया है। आपको बता दें, congress के तमाम बड़े नेताओं को इस बैठक में शामिल होने के लिए आमंत्रण भेजे जा चुके हैं। सभी को 12 मई तक उदयपुर पहुंचने के लिए कहा गया है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और सचिन पायलट दोनों ही एक्टिव हो गए हैं। उदयपुर पहुंचकर चिंतन शिविर की तैयारियों का जायजा बीते दिनों अशोक गहलोत ने लिया। आपको बता दें, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल भी इस चिंतन शिविर में पहुंचेंगे। 400 से ज्यादा नेता यहां पर आने वाले हैं। congress ने इसके लिए सभी सीडब्ल्यूसी सदस्य, राज्यों के प्रदेश अध्यक्ष, सीएलपी नेता, विधानसभा में नेताओं, congress सांसदों और पार्टी के विभिन्न संगठनों के प्रमुखों को निमंत्रण भेज दिया है। आपको बता दें, एक के बाद एक राज्यों में सत्ता congress गंवा रही है। पांच राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव में congress को बुरी तरह से हार का सामना करना पड़ा। इन सब के बीच congress में लगातार नेतृत्व परिवर्तन की मांग उठ रही है। लगातार सचिन पायलट और अशोक गहलोत के बीच का जो विवाद है वो बढ़ता जा रहा है। सचिन पायलट मुख्यमंत्री पद की मांग कर चुके हैं। अशोक गहलोत पद छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं। अशोक गहलोत और सचिन पायलट का जो घमासान है वो राजस्थान में अब हर दूसरे शख्स की जुबां पर है, क्योंकि ये घमासान अब जाग जाहिर हो चुका है। विपक्षी पार्टियां सचिन का स्वागत अपने दल में करने के लिए तैयार हैं, तो सचिन पायलट कहीं हाथ से ना निकल जाए, राजस्थान में बाजी कहीं पलट ना जाए, congress सचिन के चले जाने से कमजोर ना हो जाए, इसलिए सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, राहुल गांधी, ये तीनों बड़े नेता और साथ ही congress में जी तेईस के नेता भी राजस्थान के उदयपुर पहुंच रहे हैं इस चिंतन शिविर में हिस्सा लेने के लिए। आपको बता दें, rajasthan congress के आंतरिक मुद्दों पर इस बैठक में चर्चा होने वाली है। विधानसभा चुनाव से पहले सचिन पायलट को क्या ज़िम्मेदारी दी जानी है, उन जिम्मेदारियों पर चर्चा होने वाली है। मिली जानकारी का आधार पर आपको बता दें कि इस बैठक में सचिन पायलट और अशोक गहलोत को सख्त हिदायत दी जाएगी कि जो भी फैसला लिया जाएगा वो फैसला अंतिम होगा और इस फैसले के आधार पर ही अब गहलोत और सचिन आगे की अपनी राजनीति करेंगे। कहा यह भी जा रहा है कि जितना हो सकता है यूपी के विधानसभा चुनावों के आधार पर इस बार का ये फैसला सचिन पायलट के ही पक्ष में होने वाला है।